हा दोस्तो, मैं हूँ सेड और एक सवाल मुझसे काफी बार पूछा जा रहा है कि मैं एक जियो सिम को एक 3G फोन में कैसे चलाओं? एक जियो सिम को बिना ओपडेटर चेंज करें, आईफोन में कैसे यूज करूँ या एक single SIM phone में Jio Services का लुफ्ट कैसे उठाओं इसके उपर बहुत सारी वीडियो यूट्यूब पे अलरी बन चुकी है पर उन्हें से आरे से जादा या तो fake है और बाकि जो बची हैं वो या तो उल्टे सीधे methods बताती हैं या बिल्कुल ही बेकार है तो इस वीडियो में डिस्कस करूँगा जो official method है चलाने का Jio SIM को एक unsupported phone में थोड़ी से पैसे आपको खर्च करने पड़ेंगे लेकिन उसके बाद आप नुफ्ट उठा पाएंगे Jio की सारी services का मैं बात करना हूँ Jio Fire 2 की आप ने से काफी सारे ऐसे होंगे जो इस gadget के बारे में अलड़ी जानते हैं पर काफी सारे ऐसे भी हैं जो नहीं जानते हैं और उन सब को मैं बता दूँ एक बहुत ही काम की चीज है बेसिकली एक 4G router है जो Jio के 4G network को wifi hotspot में convert कर देता है और कोई भी phone या कोई भी device इसमें wifi चलेगा उसमें अराम से चलेगा चाहे आपके पास 2G phone हो, 3G phone हो या एक Android tablet ही क्यों ना हो उसके अलावा मैं इसका review में अड़ी कर चुक हो हमने चैनल पर तो आप उसको ज़रूर चेकाट करें लेकिन एक quick recap सामें आपको देता हूँ बहुत दिखने में प्यारा gadget है छोटा gadget है, compact gadget है और अगर आपके college student या एक business professional या outdoors रहते हैं आप इसे अपने pocket में, coat sleeve में या bag में डाल कर घूम सकते हैं बैटरी life गजब की है, पूरा दिन चल जागा 6-8 गंदे तक आपको अराम से निकाल देगा 2000 रुपय का इसका market price है और इसके उपर Jio का introductory offer चल रहा है और खबर तो ये है कि जो introductory offer है वो अब मास तक चलेगा तो हो सकता है आपको अगले साल तक free wifi, free services और free calls मिल जाएं और हाँ, calling की बात भी कर लेते हैं क्योंकि आप मैं से बहुत सारे होंगे जो free calls और free SMS के लिए excited है तो उनको मैं बता दूँ कि इस देश का शायद पहला 4G dongle है जिसमें calling support की गई है आपको अपने phone में Jio 4G voice app डाउनलोड करना है और उसके बाद आपका phone काबिल हो जाएगा Jio SIM use करके calls करने के आपका चाहिए phone 3G हो, 2G हो या एक Android tablet क्यों ना हो जो भी Wi-Fi से connected होगा, calls कर पाएगा सिर्फ calls ही क्यों, आप Jio की बाकी services का भी लुफ त उठा पाएगे, चाहिए वो Jio Beats हो जाए, Jio Movies हो जाए, जो भी वगेरा services है, लेकिन सबसे जो important बात है, इसके लिए आपको एक second SIM card slot की ज़रूरत नहीं है SIM card Jio 5.2 के अंदर ही रहेगा तो मतलब आप इसको एक single SIM phone में भी यूज़ कर पाएगे दो ड्रॉबाक्स हैं इसके लेकिन primarily, पहला ये iPhone पर अभी तक supported नहीं है, तो अगर आपको पैसे Apple iPhone है, उसमें dual SIM slot नहीं है, आप इसके सिर्फ 4G network का फाइदा उठा पाएंगे dongle के through, आप calls नहीं कर पाएंगे दूसरी बात, इसको आपको पूरा time connected रखना पड़ता है अपने GeoFi 2 से, मतलब अगर आपका GeoFi 2 की बैटरी खतम होगी, आप calls भी नहीं कर पाएंगे, तो ये था सबसे आसान, official और legitimate तरीका Geo SIM को एक unsupported phone में चलाने का, चाहे एक 2G phone हो 3G phone हो, Android tablet हो, या एक single SIM phone ही क्यों ना हो, जिस phone में भी Wi-Fi support करता है, उससे ये compatible होगा, और काफी futuristic gadget है मेरे असाब से, क्योंकि अगले साल जब Geo commercialize हो जाएगा tariffs आ जाएंगे, तो अभी उसके 4G tariffs सबसे सस्ते रहेंगे तो एक अच्छी investment है और अगर आप एक single SIM phone लेने से कतरा रहे हैं, ये सोच कर कि मैं Geo SIM कहां fit करूँगा मत घबराइए, ये सस्ता जुगार मौजूद है मैं उमीद करता हूँ, ये वीडियो आपकी मदद करेगी और इसको like और खासकर share करना मत भूली, ताकि और लोगों की भी हम मदद कर पाएं, अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया तो इस चैनल पर ज़रू सब्सक्राइब करिए मेरा नाम है सिड, वह पर ज़रूर आईए चाओ